आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Poco F1 के Project Elixir के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, जिसका वर्जन है 1.2 Official Android 12 ये बिल्ड है। और इसका जो पिछला बिल्ड था 1.0 था, लेकिन यहाँ पे 1.2 आया हुआ है 1.0 के बाद। तो अब हम बात करेंगे कि 1.0 के बाद इस अपडेट में जो है हमें क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाती है। बाकी इंस्टॉलेशन और फुल Review पहले का जो है वो आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, लेकिन इसके अंदर हमें क्या क्या चेंजेस हुए उनके बारे में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। तो सबसे पहले तो Project Elixir जो है पहले थोड़ा अलग स्टाइल में यहाँ पे लिखा हुआ रहता था, अभी थोड़ा अलग हो गया है। बाकी एंड्रॉयड वर्जन 12 है और एलिक्सर वर्जन 1.2 जैसा कि, एंड सिक्योरिटी पैच अपडेट करके दिसंबर 2021 की कर दी गई है। बाकी कर्नल भी यहाँ पे अब हमें फर्प का 4.9 मिलता है, जबकि पहले सिल्वर कोर का 10.3 मिलता था। बाकी सेलेनेक्स स्टेटस इन्फोर्सिंग है पहले की तरह। और अब चलते हैं सेटिंग्स की तरफ। तो नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर wifi plus hotspot same time पे यूज़ कर पाओगे, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं मिलती है। और कनेक्टेड डिवाइस के अंदर कनेक्शन प्रेफरेंसेस में चलते हैं तो कास्ट पिछले अपडेट में काम नहीं कर रहा था, लेकिन इस अपडेट में बिल्कुल फर्स्ट टाइम पे ही कनेक्ट हो गया और बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहा है, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। ऐप्स की बात करें तो ऐप्स के अंदर भी डिफ़ॉल्ट ऐप जैसे कि पिक्सल लॉन्चर ही मिलता है। बाकी गेम डैशबोर्ड ये सब तो पहले से ही था, गेम सेटिंग्स एंड यहाँ पे असिस्टेंट भी काम कर रहा है, तो यहाँ पे भी दिक्कत हमें नहीं मिलती है। और फिर यहाँ पे इसका जो कस्टमाइजेशन का ऑप्शन जो ऐड किया गया इस बार, ये बिल्कुल लेटेस्ट है यहाँ पे। तो इसके अंदर अब आपको क्या कुछ ऐड हुआ है उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले तो स्टेटस बार की सेटिंग्स में जो है स्टेटस बार आइकन्स आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। और फिर वाइब्रेट ऑन टच है जो कि टाइल पे टच करने पे वाइब्रेट होगा। फोर जी आइकन है, कंबाइंड सिग्नल आइकन भी दिया गया है, जिसमें आपको दिखा दूँ तो यहाँ पे आइकन जो है आपका नेटवर्क वाला आइकन कुछ इस तरीके से है, वोल्टी शो नहीं कर रहा है, लेकिन इसको जैसे डिसेबल करेंगे एक बार सिस्टम यूआई को हमें यहाँ पे रिस्टार्ट करना है इसके, तभी जो है ये अप्लाई होगा सही से। अभी जो है अप्लाई नहीं हो रहा है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे इसके सिस्टम यूआई को जो है एक बार रिस्टार्ट करना है, फ़ोन रिस्टार्ट नहीं करने की ज़रूरत है, सिस्टम यूआई जैसे कि हम रिस्टार्ट कर दिए। अब हमारा जो है यहाँ पे नेटवर्क अप्लाई हो गया, कंबाइन जैसे कि ऑफ हो चुका है, तब हमारा नेटवर्क भी देखने को यहाँ पे मिलेगा। वोल्टी आइकन भी शो कर रहे हो, नेटवर्क भी यहाँ पे आ चुके हैं। तो कंबाइंड से आपका जो है बिल्कुल उस तरीके से हो जाएगा जैसे आपको दिखाया था अभी फिलहाल। अब यहाँ पे अगर हम बात करें इसके वोल्टी आइकन को लेकर के, तो कंबाइंड वाले पे यहाँ पे हम जो है इनेबल करेंगे और यहाँ पे वोल्टी आइकन हम इनेबल डिसेबल कर पाएंगे। वोल्टी आइकन्स को अगर हमें चेंज करना है तो आइकन्स भी काफ़ी सारे इसके अंदर मिल जाते हैं, तो अगर आप चेंज करना चाहो तो चेंज आराम से कर सकते हो। वो वाईफाई आइकन भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, उसके भी स्टाइल आपको मिल जाएंगे। टैप टू स्लीप भी दिया गया है, क्लॉक ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा इसके अंदर ही, और नीचे फिर बैटरी स्टाइल भी दिया गया है और बैटरी परसेंटेज भी और बैटरी एस्टिमेट टाइम भी मिल जाता है। नीचे फिर ब्राइटनेस की पूरी सेटिंग्स है, जिसमें ब्राइटनेस स्लाइडर बॉटम में कर सकते हो, so brightness slider quick panel जो कि हो गया, क्विक क्यूएस पैनल, उन सब पे ऑटो ब्राइटनेस का आइकन भी आपको बाय डिफॉल्ट ही मिलता है इसके अंदर में।
और लॉक स्क्रीन के अंदर में डबल टैप टू स्लीप दिया हुआ जो कि पहले डिस्प्ले पे था, टॉर्च का भी है और चार्जिंग इन्फो भी मिल जाएगा। वहीं सिस्टम के अंदर इन कॉल वाइब्रेशन है, अनोइंग नोटिफिकेशन भी आपको यहीं पे मिल जाएगा। वहीं मिक्स में जाओगे तो मिक्स के अंदर आपको एडवांस रिस्टार्ट मिल जाता है जो कि बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। और यहाँ पे आपका वाइब्रेशन दिया गया है जो कि एफपी के फिंगरप्रिंट सेंसर के लिए है और नीचे फिर प्लेबैक कंट्रोल है और वॉल्यूम रोकर भी मिल जाता है। एंड अब चलते हैं नोटिफिकेशन, हालांकि सेम रहेगा पर बैटरी में चले तो थर्मल का ऑप्शन पूरा न्यू ऐड किया गया इसके अंदर, पहले ये नहीं था। बैटरी यूजेस हालांकि आपकी पहले की तरह ही है यहाँ पे। और फिर नीचे बैटरी सेवर भी मिल जाता है जो कि पहले की तरह है, एडिप्टिव प्रेफरेंसेस भी मिल जाता है, लेकिन turn on the light when charging का ऑप्शन न्यू ऐड किया गया है। और यहीं पे पहले बैटरी परसेंटेज का भी ऑप्शन था जो कि रिमूव हो चुका है, आपको स्टेटस बार के अंदर ऐड हुआ था, यहाँ से रिमूव कर दिया गया। बैटरी बाकी बैटरी की बात करें तो टू आवर फुल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 63% बैटरी हमें इस अपडेट में मिली, जबकि पिछले वाले में सेम यूज़ पे 65 था, यानी कि थोड़ी सी डाउन, उतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, सिमिलर ही समझ लो कि पहले जैसी बैटरी रहने वाली है, ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं। बाकी साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर चले तो हालांकि स्लाइडर जितने भी आपको मिल रहे हैं यहाँ पे या फिर बाकी सेटिंग्स में सभी स्लाइडर थोड़े से भाई मोटे आपको देखने को मिलेंगे पहले के मुकाबले अगर हम बात करें तो। ये जो है थोड़ा सा यहाँ पे चेंज हुआ है। बाकी फिर नीचे आपका मल्टीपल सिम रिंगटोन आप सेट कर पाओगे और एडिप्टिव साउंड भी न्यू ऐड किया गया इसके अंदर में, ये भी ऑप्शन पहले नहीं था जो कि स्पीकर्स की साउंड क्वालिटी को इंप्रूव करता है। और फिर नीचे आने के बाद एम आई साउंड एनहेंसर भी यहाँ पे न्यू ही ऐड किया गया है, तो ये भी एक न्यू यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और ये काम भी कर रहा है। और बाहर चलते हैं तो यहाँ पे हमें जो है डिस्प्ले के अंदर क्या चेंज हुआ है कि लॉक स्क्रीन तो हालांकि आपका सेम ही रहेगा, यहाँ पे कोई चेंज नहीं है। एडवांस सेटिंग्स जो है हालांकि एडवांस सेटिंग्स है जो कि न्यू ऐड हुई है, बाकी और कोई चेंज नहीं यहाँ पे। लेकिन अगर हम यहाँ पे बाहर में आते हैं कलर्स के अंदर, तो कलर्स के अंदर अब पिक्चर एक तो चेंज हुआ है, लेकिन नीचे आपको बैलेंस जो कि कल, कलर बैलेंस जो कंट्रोल करने के लिए दिया गया है, अब ये भी यहाँ पे न्यू देखने को मिल जाता है। और फिर यहाँ पे टैप टू स्लीप जैसे कि लॉक स्क्रीन वाला जो था यहाँ पे था पहले, जो कि अभी लॉक स्क्रीन की सेटिंग में ऐड कर दिया गया है, बाकी कोई चेंज और नहीं है। और फिर वॉलपेपर स्टाइल आपका पूरा सेम रहेगा, तो इसके अंदर भी हमें कोई चेंज नहीं मिलता। और इसके अंदर जो वॉलपेपर्स हैं वो भी आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये सभी वॉलपेपर मिल जाता है, लेकिन डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर यही सेट रहेगा जो कि अभी मैं सेट कर रखा हूँ, तो ये डिफ़ॉल्ट आपको मिलता है इसके अंदर में इस बार। एंड सिक्योरिटी के अंदर हालांकि यहाँ पे अभी कोई चेंज नहीं है, ये नॉट इनक्रिप्टेड ही है, बाकी फिंगरप्रिंट ही सिर्फ मिलेगा, लेकिन पैटर्न साइज अब आपको देखने को मिल जाएगा जो कि पहले नहीं मिलता, तो पैटर्न साइज भी है। और फिंगरप्रिंट रिस्पॉन्स आपका पहले की तरह बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, इस बार एनिमेशन भी जैसे कि ऐड किया गया है। बाकी सेटिंग्स के मामले में कोई चेंजेस ऐसे आपको नहीं मिलता। और एसेसिबिलिटी की अगर हम यहाँ पे बात करें बाहर में ही है तो वो भी आपका सेम ही रहेगा और यहाँ पे भी कोई चेंज नहीं है। और डिजिटल वेलबींग का इस बार प्रॉब्लम देखने को मिला है कि यहाँ पे कुछ भी टाइम डैशबोर्ड में कुछ भी ऐड नहीं हो रहा है, जैसे देख सकते हो ज़ीरो का ज़ीरो मिनट ही है, कितना भी यूज़ करो। तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने को मिली, यहाँ पे कुछ भी टाइम ऐड नहीं हो रहा है इसके अंदर में इस बार, जो कि पहले ये प्रॉब्लम नहीं थी। वहीं सिस्टम के अंदर लाइव ट्रांसलेट अब आपको डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया गया है, तो आपको सिर्फ लैंग्वेज डाउनलोड करना है।
और जेस्चर में चलते हैं तो जेस्चर के अंदर हमारा सिस्टम नेविगेशन की सेंसिटिविटी सेटिंग में चेंज, हालाँकि यह स्लाइडर तो चेंज हुए हैं थोड़े से, लेकिन यहाँ पे बैक सेंसिटिविटी न्यू ऐड की गई है और साथ साथ यहाँ पे नीचे हैप्टिक फीडबैक और फुल स्क्रीन जेस्चर यहाँ पे न्यू ऐड हुआ है। अब इससे क्या होगा, फुल स्क्रीन जेस्चर से आपका पिल जो है हाइड जाएगा, क्योंकि कीबोर्ड के नीचे आप देख सकते हो स्पेस कितना देखने को मिल रहा है, लेकिन इसको जैसे ही हम इनेबल करते हैं हमारा पिल जो है ये हाइड हो चुका है। अब अगर आप यहाँ पे टाइप अगर कुछ भी करते हो इसके अंदर में तो आपका कीबोर्ड के नीचे कोई भी स्पेस नहीं लेने वाला है। तो इस तरीके से ये जो है काम करने वाला है, इसलिए यहाँ पे ऐड किया गया। तो आप इस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हो। फिर थ्री बटन नेविगेशन के यूज़र अगर हैं तो थ्री बटन नेविगेशन भी अच्छे से यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी। ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो यहाँ पे और कोई दिक्कत आपको नहीं मिलेगी। और 100 मोड आपका बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। पावर बटन के अंदर यहाँ पे प्रेस एंड होल्ड ड्यूरेशन भी ऐड कर दिया गया और यहीं पे पहले एडवांस रिस्टार्ट भी था जो कि फिलहाल मूव कर दिया गया वहाँ पे। बाकी एक चेंज है, स्वाइप टू स्क्रीनशॉट सेम पहले जैसे रहेगा, डिलीट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, कैप्चर मोर भी मिल जाएगा, रिंगिंग है और double tap to check phone ये न्यू ऐड हुआ है, तो ये भी बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। तो एक बार दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो ये बिल्कुल इस तरीके से वर्किंग है। तो डबल टैप टू चेक जो है ये न्यू ऐड हुआ है, लेकिन अच्छे से काम कर रहा है। और यहाँ बाहर पे तो फिलहाल हमें और कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलता, सारी चीज़ें सिमिलर है पहले की तरह। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें गूगल डिस्कवर तो ये काम कर रहा है और स्टेटस बार अगर हम बात करें तो ये भी थोड़ा सा बेटर ही आपको मिलेगा पहले से, और थोड़ी सी यूआई भी जैसे कि यहाँ पे इंटरनेट की चेंज है। और टाइल्स में क्या चेंज हुआ है कि टाइल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टाइल्स में जैसे कि एक्स्ट्रा डिम के आगे जितने भी टाइल मिलते हैं, कॉफीन, सिंक या फिर डाटा स्विच वाला, साउंड सर्च, कॉम्पास, थर्मल, ये सब जो है न्यू आपको मिल जाते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे अगर हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करते हैं तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग तो सेम आपको मिल जाती है, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग की परफॉर्मेंस कैसी है वो आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे स्टार्ट करके। तो यहाँ पे जैसे कि ये स्टार्ट हो चुका है, अगर यहाँ पे देखोगे तो हल्का लैग कर रहा है, हैवी लैग नहीं है, लेकिन अभी हल्का लैग ये देखने को इसके अंदर मिल जाता है। वॉल्यूम पैनल और पावर मेन्यू तो आपका सब सेम रहेगा, पावर मेन्यू ऑलरेडी आपको दिखा भी दिया। बाकी यहाँ पे ऐप ओपनिंग में भी इंप्रूवमेंट आपको मिलने वाली पहले के मुकाबले। और नीचे सेलेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है जो कि अच्छे से काम कर रहा है। स्क्रीनशॉट भी आपका ऑलरेडी दिखा चुका हूँ कि पहले जैसे है एंड यहाँ पे क्लियर ऑल मिल जाता है। कॉलिंग की बात करते हैं तो कॉलिंग के अंदर वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल काम नहीं करेगा, लेकिन ब्लूटूथ ऑडियो आपका मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे अच्छे तरीके से काम कर रहा है, उस पर कोई दिक्कत नहीं है। और वाईफाई कॉलिंग भी बिल्कुल इस तरीके से वर्किंग है इसके अंदर। एंड अब बात करते हैं कैमरे के बारे में, तो कैमरा आपको डिफ़ॉल्ट इस बार कैमरा गो मिलता है, जबकि पिछले में जी कैम एट पॉइंट टू मिला था डिफ़ॉल्ट में ही, लेकिन इस बार जी कैम आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा अलग से, तो आप यूज़ कर लेना। एंड यहाँ पे एफ एम काम कर रहा है। वहीं गूगल फोटो की अगर बात करें तो गूगल फोटो के अंदर कोई भी अनलिमिटेड स्टोरेज नहीं मिलता, पहले भी नहीं मिलता था, लेकिन गूगल फोटो के अंदर मैजिक इरेजर टूल चाहिए तो उसकी वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगी। और अब बात करते हैं प्ले स्टोर के बारे में, तो प्ले स्टोर इसका सर्टिफाइड ही रहेगा, जैसे कि पहले सर्टिफाइड था, तो आपका सेफ्टी नेट इसके अंदर पास है, तो बैंकिंग ऐप यूज़ करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, आराम से यूज़ कर पाओगे। वहीं टू टू स्कोर four lakh nine thousand हो चुका है, जबकि पिछले बिल्ड के अंदर थ्री लाख ट्वेंटी एट थाउजेंड, तो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव आपको स्कोर के मामले में देखने को मिला।
एंड यहाँ पे सी पी यू थ्रोटलेट की बात करें तो सेवेंटी नाइन परसेंट ही हमें जो है यहाँ पे मैक्स परफॉर्मेंस देखने को मिली है इसके अंदर में। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें गीक बेंच स्कोर की तो वो हमें सिंगल कोर 506 मिला, वहीं मल्टी कोर 2065 देखने को मिला है हमें इसके अंदर में। एंड अब बात करें गेम की तो गेम डैशबोर्ड सबसे पहले तो आप देख सकते हो पहले की तरह हालांकि ये रहेगा, जैसे कि ऑप्शन पहले मिलते थे एफपीएस या फिर आप screen shooting, screen shot, screen recording सब ऐड कर सकते हो इसके अंदर। तो एफपीएस मैं इनेबल करके रखूँगा आपको दिखाने के लिए भी, और ये आपका यहाँ पे जैसे कि मूव भी कर सकते हो, ये सब तो पहले भी आपको बता रखा हूँ इसके बारे में। लेकिन हम बात करें ग्राफिक की तो ग्राफिक भी आपको ऐसे पहले जैसे ही देखने को मिलेगी जैसे कि पहले अनलॉक देखने को मिल जाती थी। स्मूथ पे, एक्सट्रीम, बैलेंस पे आपका अल्ट्रा हो गया, एच डी पे अल्ट्रा, एच डी आर पे अल्ट्रा तक, तो उस तरीके से मिलेगी। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलेंगे। लेकिन इस बिल्ड के अंदर आपकी जो परफॉर्मेंस हो ज़रूर यहाँ पे इंप्रूव हुई है। सिस्टम यूआई भी एनिमेशन के मामले में बात करें या फिर ऐप ओपनिंग के मामले में, वो भी थोड़ा सा आपका पहले से ज़रूर आपको बेटर मिलेगा। यहाँ पे ऐप ओपनिंग स्पीड जो है काफ़ी अच्छे स्मूथ है, कोई लैग नहीं मिलता, पहले से काफ़ी बेटर है। और गेमिंग के मामले में भी थोड़ी सी बेटर मिलने वाला है, पहले के मुकाबले बेटर गेमिंग के साथ मिल जाता है। और बाकी जो चेंजेस हैं उनके बारे में तो आपको बता ही दिया कि क्या कुछ चेंजेस हुए हैं, लेकिन हाँ इंप्रूवमेंट आपको ज़रूर इसके अंदर मिल जाती है। हाँ बैटरी के मामले में थोड़ा सा डाउन ज़रूर देखने को मिला है, लेकिन दो परसेंट का डाउन था, लेकिन ज़्यादा कुछ खास फ़र्क नहीं हुआ, उसे सिमिलर ही समझ सकते हो पहले की तरह ही। तो यहाँ पे बैटरी भी वैसे आपकी सिमिलर ही समझ लो। बाकी यहाँ पे आपके परफॉर्मेंस के या फिर एनिमेशन के मामले में बात करें, ऐप ओपनिंग के बारे में, तो उन सब में ज़रूर ज़रूर उन सभी में आपको ज़रूर इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर में, फिलहाल यही सारे चेंजेस थी और इंप्रूवमेंट जो भी था सारी चीज़ें आपको बताई दी। अगर कुछ मिस हुआ तो उसके लिए आप Comment करके पूछ लेना, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.